सो हे गाइस कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to my channel AG Anime Manga. तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ बुक ऑफ़ एस्पर के एपिसोड नंबर 497 को, जो कि आज काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है, इसलिए पहले ही वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कर डालना। बाकी जिन लोगों ने भी अभी तक इसके पिछले एपिसोड को नहीं देखा है तो मैंने उस एपिसोड का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग जाकर के पहले उस एपिसोड को देख लीजिए। बाकी तो जिन्होंने ऑलरेडी देख रखा है तो उनके लिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वाला एपिसोड। अब इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें एल्डर युआन को दिखाया जाता है, जो कि जुफेन से कहते हैं कि आखिर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आने वाला बैंक्वेट खून की तरह बिल्कुल ब्लडी रेड होने वाला है। तो अब जुफेन भी स्माइल करते हुए कहता है कि मैंने अपना सर इतने दिनों से इसीलिए झुका करके रखा था कि यहाँ लेबर ऑफ़िस में कोई इथेरियल स्टेज का एक्सपर्ट नॉक नॉक करने के लिए ना आ जाए, मगर लेकिन अब मैं किसी से भी डर के अपने आप को रोकने वाला बिल्कुल भी नहीं हूँ, क्योंकि अब जो कोई भी मेरे लिए प्रॉब्लम खड़ी करने के लिए मेरे सामने आएगा वो अगले ही पल अपने आप को जमीन में छह फुट अंदर पाएगा। तो अब जुफेन के इतना कहने के साथ ही यहाँ पे सीन चेंज होता है और हमें अगले दिन सेक्ट लीडर जुविया के सेक्ट हॉल का दिखाया जाता है, जहाँ पे कि तीनों अलाइट वेनरेबल्स आए होते हैं और वेनरेबल यान तो चिल्लाते हुए सेक्ट लीडर से कहते हैं कि हम लोग तो हमेशा से उसी की साइड पे है ना, लेकिन फिर भी क्या वो हमें अपने आप से अलग समझता है? हम लोगों ने तो उसे इवन किसी बात का एक्सप्लेनेशन देने के बारे में भी नहीं कहा था, तो फिर आखिर वो इस तरीके का हस्ताक्षेप कार्य क्यों कर रहा है, जो कि वो माफी मांगने के लिए इस तरीके की दावत ही क्यों रख रहा है। वेनरेबल यान की ये सारी बातें सुनने के बाद तो सेक्ट लीडर को तो घंटा भी कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एकदम शांति से बैठे हुए उनसे कहते हैं कि मैं उसके स्टाइल को अच्छी तरीके से जानता हूँ, इसलिए मैं ये क्लियरली तौर पर कह सकता हूँ कि वो जरूर ही कुछ ना कुछ तो करने वाला है, वो जरूर ही आपके अच्छे के लिए माफी की दावत को वहाँ पे रख रहा है, इसलिए आपको उसमें शामिल होना चाहिए और उसे उसका खेल अकेले खेलने देना चाहिए। और वैसे भी वो वहाँ पे आपको डिमोनिक ट्रेजर्स भी तो देना चाहता है। हाँ, वहाँ जाकर के डिमोनिक ट्रेजर्स को लेने के बाद मेरे शेयर को देना मत भूल जाना। इसके अलावा आप अपने साथ वहाँ सेकंड एल्डर और सेवेंथ एल्डर को जरूर ले जाना, क्योंकि वैसे भी ये एक माफी की दावत है, इसलिए हमें उन पार्टीज के दादाजियों को नहीं भूलना चाहिए। तो अब ये सब सुनने के बाद फिर वेनेवल यान भी उनसे कहते हैं इस सेक्ट लीडर आखिर अब तुमको क्या हो गया है, और मुझे बताओ क्या तुम सचमुच में यहाँ पे टेंशन को कम करने के बारे में सोच भी रहे हो? क्योंकि अगर हम सचमुच में इस मेल मिलाप बैंक्वेट में शामिल होते हैं तो फिर आखिर हम उन दोनों कमीनों से कैसे निपट पाएंगे? तो उनकी ये बात सुनने के बाद तो फिर सेक्ट लीडर भी हंसते हुए कहते हैं कि अगर उन लोगों ने पहले ही माफी मांग ली है तो अब उन्हें और ज्यादा सजा देने का आपके पास कोई कारण नहीं है, इसलिए अब आप लोग तो इस मैटर को छोड़ ही दो, क्योंकि अब वैसे भी मैं इस चीज को जानने के लिए काफी ज्यादा क्यूरियस हूँ कि आखिर वो बच्चा जूफेन इस सबको किस तरीके से खत्म करेगा। और मैं तो ये आशा करता हूँ कि मुझे खुद इसमें अपना कदम न रखना पड़े। अब इधर सेक्ट लीडर के इतना कहने के साथ ही यहाँ पे सीन चेंज होता है और अगला सीन हमें वहाँ का दिखाया जाता है जहाँ पे कि ये बैंक्वेट यानी कि ये दावत रखी जा रही होती है। वहीं पे कई सारी दावत की टेबलें बिछा दी गई होती है और बाकी के सभी एल्डर्स भी वहाँ आकर के अपनी अपनी टेबल्स पे बैठ गए होते हैं। और तभी हमें वहाँ पर एक टेबल पर क्विलेंग को दिखाया जाता है कि ये सब कुछ होता हुआ देख करके गुस्से में टेबल पर एक पंच मारता है, चिल्लाते हुए अपने साथियों से कहता है कि डैम it, क्या स्टीवर्ड जू वहाँ से आकर के अपना दिमाग खो चुके हैं? क्योंकि यहाँ पे तो गलत हम लोगों के साथ हुआ था, जबकि वो लोग तो वो हैं जिन्होंने कि ये सब कुछ गलत किया था। तो फिर आखिर हम यहाँ पे उनसे माफी की दावत क्यों रख रहे हैं? और व्यक्तिगत रूप से इस तरीके से उनसे माफी मांगना ये तो सचमुच में बेहद ही ज्यादा शर्मनाक है। तो तभी इस तरफ यूलिंग भी थोड़ा सैड होते हुए कहती है कि हाँ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मैंने अतीत में कितने ज्यादा समझौते किए हैं, लेकिन अपनी पूरी जिंदगी में कभी मुझे इससे ज्यादा बुरा नहीं लगा, मैंने कभी भी इतना कायरता भरा काम नहीं किया। तो अब तभी ये सब सुनने के बाद टाइजिंग भी कहता है तो फिर आखिर तुम अभी तक यहाँ पर बैठे क्या कर रहे हो, सीधे यहाँ से उठो और यहाँ से चले जाओ ना। तो टाइजिंग की ये बात सुन तो यूलिंग चिल्लाते हुए कहती है कि अच्छा, और हम ऐसा कैसे कर सकते हैं, क्योंकि वैसे भी ये खुद स्टीवर्ड जू के ऑर्डर्स हैं और उनकी बात को ना मानने की हिम्मत तो हम बिल्कुल भी नहीं कर सकते। आखिरकार उन्होंने हमारी तब से कितनी ज्यादा मदद की है, वरना तो मैं कब का इस टेबल को पलट करके चली गई होती। तो अब तो इधर दूसरी ओर कोई लंग टाइजिंग से पूछने लगता है कि मैं तो यहाँ पे इस वजह से काफी ज्यादा क्यूरियस हूँ कि आखिर तुम यहाँ पर किस लिए हो। तभी क्विलैंग की बात सुन गुईहू कहता है कि भले ही उन दोनों कमीनों के पास में दो एल्डर्स हैं और हम इवन की यहाँ पर उन्हें छू भी नहीं सकते, लेकिन फिर भी इस बात के ऊपर बिलीव कर पाना बेहद ही ज्यादा अपमानजनक है कि हम लोग अब यहाँ पर सभी के होते हुए भी कुछ नहीं कर सकते। ये बहुत ज्यादा अपमानजनक है। क्या सचमुच में तुम ये सब सह सकते हो? तो उन लोगों की ये सारी बातें सुनने के बाद टाइंग तो गुस्से में अपने दांत पीसने लगता है, लेकिन फिर वो अपने आप को शांत करते हुए कहता है कि मैं भी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्टीवर्ड जू की ही वजह से आया हूँ। तुम सभी लोग तो ये अच्छी तरीके से जानते ही हो कि लास्ट टाइम चाई फेंग की अटैक करने की वजह से मेरी मेरिडियन और मेरी कोर लगभग पूरी तरीके से टूट ही गई थी और मैं लगभग लगभग अपंगी हो गया था। लेकिन स्टीवर्ड जू की वजह से ही अब यहाँ पर ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया है। उनकी मदद से ही मैं अपने आप को इतना ज्यादा रिकवर कर पाया हूँ और यहाँ तक कि उनकी ही वजह से अब मैं रेडियन स्टेज में एंटर कर पाया हूँ। तो फिर आखिर मैं उनकी इस बात के लिए मना कैसे कर सकता था, इसीलिए उनकी ही वजह से आज मैं यहाँ पर आया हूँ। अब तभी क्विलेंग भी खड़े होते हुए कहता है कि क्या द हेवन रीचिंग पिल, तुम उसी मिस्ट्रिकल पिल की बात कर रहे हो ना? उस पिल की वजह से तो मेरा बेटा गैंगर और यूलिंग की सिस्टर भी बच पाई थी। सचमुच में वो पिल तो बिल्कुल एक मिरेकल की तरह है। तो अब तभी टाइंग भी कहता है कि हाँ, स्टीवर्ड जू के पास में सचमुच में हेवंस को चुनौती देने की क्षमताएं हैं जो कि लोगों को मौत के मुंह से भी वापस लाने में सक्षम है। इसलिए मैं तो सचमुच में स्टीवर्ड जू से बेहद ही ज्यादा प्रभावित हूँ और मुझे नहीं लगता है कि इस पूरे सेक्ट में कोई भी ऐसा एल्डर या फिर वेनरेबल होगा जो कि इतना ज्यादा कैपेबल होगा कि वो भी ये सब कर पाए। लेकिन आज का ये मामला, इस मामले के ऊपर मैं अब कुछ भी नहीं कहना चाहता। इतना कहने के बाद फिर टाइजिंग गुईहू से पूछता है, सीनियर ब्रदर गुईहू, तो फिर आप बताएं कि आखिर आप यहाँ पर किस लिए हैं? तो गुईहू कहता है कि जुफेन ने मुझसे कहा था कि मैं उसे कहीं भी फॉलो कर सकता हूँ, तो बेसिकली उसकी बात को मानते हुए ही मैं यहाँ पर आया हूँ। तो गुईहू के इतना कहने के बाद जब वो सभी लोग ये सारी बातें कर ही रहे होते हैं तभी गैंगर वहाँ पे हड़बड़ाते हुए भागते हुए उन लोगों के पास आता है और अपने डैड से कहता है कि डैड आप सभी लोग अब एक साथ रहिए क्योंकि वो लोग अब आ रहे हैं। और तो और एल्डर्स और वेनेबल्स के अलावा वहाँ पे उन लोगों के साथ में आउटर और इनर डिसाइपल्स भी है। इसलिए आप प्लीज़ आपसे जितना हो सके आप अपने आप को उतना ज़्यादा होल्ड बैक करे रखना। किसी भी तरीके से उन लोगों को गुस्सा दिलाने की टॉन्ट वगैरह मत करना। तो अपने बेटे की ये बात सुनने के बाद तो क्विलंग गुस्से में कहता है कि अब ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। उन सभी लोगों को उन दोनों कमीने एल्डर्स ने ही बुलाया होगा ताकि इस तरीके से वो हम लोगों को और भी ज़्यादा अपमानित कर सके। तो अब तभी यूलिंग भी कहती है कि अपमानित होना अब एक अलग बात है, लेकिन मुझे तो डर है कि कहीं इनके इरादे इससे भी ज़्यादा बुरे ना हो। इस दावत के दौरान हमें अपमानित करना और हमें किसी भी तरीके की प्रतिक्रिया करने के लिए उकसाना उन्हें हमें खत्म करने का ज़रूर एक आसान कारण देगा। ठीक वैसे ही जैसे कि उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस ने पिछली बार यहाँ पे आकर के किया था। इसलिए मैं ना चाहते हुए भी ये कहना चाहती हूँ कि गैंगर बिल्कुल सही कह रहा है, हमें शांत रहना होगा। तो यूलिंग की ये सारी बातें सुनने के बाद तो बाकी के सभी लोग भी इसकी बात के लिए एग्री करते हैं, जबकि तभी दूसरे टेबल पर बैठे वेनेबल भाई उन्हें देखते हुए कहते हैं कि आखिर यहाँ पर ये सब क्या गड़बड़ चल रही है। जूफेन ने आउटर और इनर डिसाइपल्स को अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए लोगों को कई सारे रिसोर्सेज और कई सारे ट्रेजर्स को देने की ट्रिक खेली ताकि वो सभी लोग बिना कुछ सोचे भाग करके लेबर ऑफ़िस में ज्वाइन हो जाएँ। लेकिन अब बदले में दूसरे पक्ष ने भी वही रणनीति अपनाई है। उन्होंने भी लेबर ऑफ़िस की डिग्निटी को डिस्ट्रॉय करने के लिए डिसाइपल्स का यूज़ किया और अब पिछले लास्ट टाइम की वजह से लेबर ऑफ़िस के सभी डिसाइपल्स की डिग्निटी अब पूरी तरीके से जा चुकी है और अब उनका मनोबल भी पूरी तरीके से टूट चुका है। और अगर अब हम लोग भी अपनी अपनी मुट्ठियों को बंद करके अपने आप को होल्ड करेंगे और इस माफीनामे की दावत को जारी रखे रखेंगे तो हो सकता है कि हमारे ऊपर बाकी के डिसाइपल्स की वफादारी भी हम लोग खो दें। मगर लेकिन सेक्ट लीडर ने तो कहा था कि जूफेन सचमुच में एक मास्टरमाइंड है, फिर आखिर वो एक इस तरीके का बेवकूफ़ी बड़ा मूव क्यों चल रहा है? इधर वेनेबल भाई और वेनेबल की तो इस सब की वजह से काफी ज़्यादा दुखी हो रहे होते हैं, जबकि दूसरी ओर फिफ्थ एल्डर और सेकंड एल्डर तो ज़ोर जोरों से हंस रहे होते हैं। ऐसे तो वेनेबल की को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और वो कहते हैं कि अगर ये सेक्ट लीडर की वजह से नहीं होता तो मैं कभी भी यहाँ पर शामिल होने के लिए बिल्कुल नहीं आता। तो गाइस वेनेबल की के इतना कहने के साथ ही यहाँ पे सीन चेंज होता है और हमें शाम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे कि यूजुअन बोर होते हुए एक तालाब के किनारे पर बैठी होती है और तभी उसका सीनियर ब्रदर यानी कि चाईफेंग वहाँ पे आता है और उससे कहता है कि ओ लगता है कि जूनियर ब्रदर यूजुआन यहाँ पे आराम से तालाब के पास बैठ करके इस पानी का मज़ा ले रही हैं। तो वहाँ पे चाईफेंग की ये बात सुनने के बाद फिर यूजुआन भी मुड़ते हुए उससे कहती है कि तो फिर आखिर हम दोनों यहाँ पर और क्या ही कर सकते हैं, जबकि हम लोग यहाँ पर इस घर में इतने लंबे समय से फंसे हुए हैं और अगर मुझे अब टाइम पास के लिए कुछ नहीं मिला और अब अगर मुझे टाइम पास के लिए कुछ नहीं मिलता है तो मैं ज़रूर से बोरियत के मारे मर ही जाऊँगी। यूजुआन के इतना कहते ही चाईफेंग पीछे से पकड़ते हुए उसे प्यार से गले लगा लेता है। तो तब यूजुआन काफी ज़्यादा खुश होते हुए चाईफेंग से पूछती है क्या तुम सचमुच में अपने ग्रैंडफादर का हेलबर्ड लेकर के आए हो? चाईफेंग खुश होते हुए कहता है कि हाँ, ग्रैंडपा ने खुद मुझे वो दिया था, उन्हें पहले से ही लगा था कि वो तीनों ओल्ड कोर्ट ज़रूर से यहाँ पर ये सब कुछ तो करेंगे ही, इसलिए मेरे ग्रैंडफादर ने मुझे ये सेवेंथ ग्रेड का डेमोनिक ट्रेजर दिया था। ये हेवन पियर्सिंग हेलबर्ड किसी भी तरीके के बैरियर को आसानी से तोड़ सकती है और अगर वो तीनों ओल्ड को लाइट एरिया के बाहर भी हमें रोकने के लिए कोई बैरियर खड़ा कर गए होंगे, लेकिन अब फिर भी हम वहाँ से बड़ी आसानी से बाहर निकल सकते हैं। तो ये सुनकर तो यूजुअन काफी ज्यादा खुश हो जाती है। फिर चाई फेंग से पूछती है कि तो फिर आखिर हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जल्दी से इस बैरियर को तोड़ डालो, जिसके बाद ही हम लोग बाहर जाकर के कुछ असली मजा कर पाएंगे। तो तब चाई फेंग कहता है हे जूनियर सिस्टर, मैंने अभी तक अपनी बात पूरी नहीं की, लेकिन फिर भी आप इतना ज्यादा जल्दी क्या कर रही हो? मेरे ग्रैंडफादर ने ये हेवन रीचिंग हेलबर्ड एक काम के लिए दिया था, और क्या तुम ये जानती हो कि उन तीनों बुजुर्गों ने हमें इस जगह पर किस लिए फंसाया था और आखिर किस लिए उन्होंने उन्होंने हर किसी को बिना इजाजत के एलाइट एरिया को छोड़ने से प्रतिबंधित कर दिया था। यूलिंग भी उससे पूछती है कि हाँ आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया। तब चाईफेंग कहता है कि अगर मैं तुम्हें बताऊंगा तो तुम विश्वास ही नहीं करोगी। चाईफेंग उसे बताता है कि हमने लेबर ऑफिस में जो कुछ भी किया था उसके बाद वहाँ पे लेबर ऑफिस ने माफी के लिए एक बैंक्वेट रखी है और हम दोनों के ग्रैंडफादर्स साथ ही वो तीनों ओल्ड कोर्ट्स हमें रिप्रेजेंट करते हुए माफी को एक्सेप्ट करने के लिए गए हुए हैं, और अगर हम लोग वहाँ पे जा पाते हैं तो वो लोग इन परिस्थितियों की वजह से हम आगे जाकर के उन्हें और भी ज्यादा अपमानित कर देंगे। इस वजह से उन्हें एक कोने में धकेल दिया जाएगा और आखिरकार वो लोग अपने आप को होल्ड बैक नहीं कर पाएंगे। इस वजह से हमारे ग्रैंडफादर्स को भी लेबर ऑफिस को कुचलने का एक एक्सक्यूज मिल जाएगा। लेकिन वो तीनों ओल्ड कोर्ट्स इस सब को अवॉइड करने के लिए हम लोगों को यहाँ पर रोकना चाहते हैं। तो अब चाई फेंग की ये सारी बातें सुनने के बाद तो यूजुअन काफी जोरों से हंसते हुए कहती है आखिर उस लेबर ऑफिस को चलाने वाला एल्डर या फिर वेनरेबल वो कौन है? मुझे तो लगता है वो सचमुच में बेहद ही ज्यादा कमजोर है और ये सब तो बिल्कुल ऐसा है जैसे कि पहली बार हमने उसके थप्पड़ मारा तो वो बदले में थप्पड़ खाने के लिए अपना दूसरा गाल भी आगे कर देता है। आखिर वो एल्डर या फिर वेनरेबल सेक्ट के वेनरेबल्स का ध्यान खींचने लायक भी कैसे हो सकता है और आखिर ऐसा कोई भी व्यक्ति इनर सेक्ट के एल्डर्स और वेनरेबल्स की बराबरी कहाँ से कर सकता है, क्योंकि खुद की गलती ना होने पर भी खुद से माफी मांगने के लिए आगे आकर के हमारे सामने झुक रहा है। अब जब यूजवान और चाईफेंग इस सब बात के लिए हंसी रहे होते हैं तभी अचानक से कोई चीज बड़ी तेजी से उनकी ओर आती है। देख करके वो लोग काफी ज्यादा घबरा गए होते हैं। वो उन लोगों की ओर इतनी तेजी से आता है कि उन्हें किसी भी तरीके का रिएक्शन करने का टाइम ही नहीं मिलता और तभी अगले सीन में हमें वहाँ पर एक जोरदार धमाका दिखाया जाता है। लेकिन गाइस इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और अब आखिर यहाँ पे आगे क्या हुआ, वो दोनों लोग इस अटैक से मारे गए या फिर बच गए, इस सब का पता तो अब हम लोगों को अगले एपिसोड में ही देखने को मिलेगा, जो कि इसके अगले हफ्ते देखने को मिलेगा। फिलहाल तो वीडियो पसंद आई हो तो यार एक लाइक कर देना, साथ ही comment करके जरूर बताना कि आपको हमारा ये वाला वीडियो का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। और चैनल पर नए हो और आगे भी ऐसी अमेजिंग वीडियोस को देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। शुक्रिया।